केंद्र सरकार के नागरिकता संशोधन बिल के पास हो जाने के बाद से ही अब इसके विरोध में पूरे देश भर में लगभग हर जगह काफ़ी हिंसक प्रदर्शन हो रहे हैं और ऐसा अक्सर तभी होता है जब सरकार अपने स्वार्थ में अपने देश के संविधान को भी ताक पर रखकर किसी एक समुदाय व धर्म के लोगों की उपेक्षा करती है और उनके साथ भेदभाव आदि का बर्ताव करती है। और ये सब हमें केंद्र सरकार के नए बने नागरिकता कानून में देखने के लिए मिल रहा है। मैं केंद्र सरकार से भी ये मांग करती हूँ कि वे इस विभाजनकारी व असंवैधानिक कानून को वापस ले लें तो ये देश व संविधान के हित में सही होगा, वरना फिर इसके आगे चलकर काफ़ी दुष्परिणाम भी इनके सामने आ सकते हैं और हो सकता है कि अगले लोकसभा आम चुनाव में इनकी भी हालत कहीं 1977 की तरह कांग्रेस पार्टी वाली ही ना हो जाए। अर्थात इनको कांग्रेस की रही हुकूमत की तरह या इमरजेंसी जैसे हालात पैदा नहीं करने चाहिए, ऐसी मेरी केंद्र की सरकार को सलाह भी है।
नागरिकता कानून के खिलाफ मोदी सरकार पर निशाना साधते हुए बीएसपी चीफ मायावती ने कहा है कि पाकिस्तान में हिंदुओं का बदला देश के मुसलमानों से लिया जा रहा है।
इस नए बने नागरिकता कानून में मुस्लिम समाज की पूरे तौर से, खासकर मुस्लिम समाज की पूरे तौर से उपेक्षा की गई है, जिससे हमारी पार्टी कतई भी सहमत नहीं है, जिसकी खास वजह से ही अर्थात इसे पूरे तौर से विभाजनकारी व असंवैधानिक मानकर ही फिर हमारी पार्टी ने भी इनके इस बिल के विरोध में अपना वोट दिया है। लेकिन केंद्र सरकार के इस कदम से हमें ऐसा लगता है कि केंद्र सरकार, जो आम चर्चा है लोगों में, मैं उनकी धारणा आपको बता रही हूँ, लेकिन केंद्र सरकार के इस कदम से तो जो लोगों की आम धारणा है उसके हिसाब से हमें ऐसा लगता है कि केंद्र सरकार पाकिस्तान में वहाँ हिंदुओं के साथ की गई जुल्म जाति का, जो बिल्कुल भी उचित नहीं था, तो उसका बदला अब ये सरकार यहाँ अपने भारत देश के मुसलमानों से लेना चाहती है, जो कतई भी न्याय संगत नहीं है तथा ये एक प्रकार से मानवता के विरुद्ध भी है।
जबकि यहाँ अपने देश के मुसलमानों ने पाकिस्तान देश के मुसलमानों की तरह हिंदुओं का शोषण नहीं किया है और यहाँ ये लोग आपस में मिलकर रहते हैं हिंदू मुस्लिम, जिसका सबसे बड़ा सबूत खुद इनकी पार्टी में भी है, बीजेपी पार्टी में भी है। अर्थात इनकी पार्टी में कई ऐसे वरिष्ठ मुस्लिम नेता हैं जिन्होंने यहाँ हिंदू लड़की के साथ शादी की है और आपस में मिलजुल कर रह रहे हैं। इसलिए इनको ये बदला, यानी कि केंद्र सरकार को ये बदला यह अपने देश के मुसलमानों से नहीं बल्कि पाकिस्तान के मुसलमानों से ही लेना चाहिए। और इस मामले में फिर हमारी पार्टी भी, और यदि ऐसा करती है बीजेपी व इनकी सरकार, तो इस मामले में फिर हमारी पार्टी भी इनका पूरा पूरा साथ देगी। लेकिन इनका इसकी आड़ में अपना कुछ और स्वार्थ सिद्ध करना ये अति निंदनीय, अति शर्मनाक व अति दुर्भाग्यपूर्ण भी होगा। बल्कि अब ये सरकार इसका विरोध किए जाने वाले लोगों पर भी संबंधित समुदाय का जो पुलिस के जरिए, अब जो पुलिस के जरिए इनका उत्पीड़न करवा रही है, तो इसने अब यहाँ सबको चिंतित करके रख दिया है। और यहाँ उत्तर प्रदेश में अलीगढ़ के बाद अब खासकर दिल्ली की जामिया यूनिवर्सिटी के छात्र छात्राओं के ऊपर कैंपस में घुसकर केंद्र सरकार की पुलिस द्वारा की गई जुल्म जाति का हर तरफ काफी ज्यादा विरोध हो रहा है।
आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।